नमस्कार, good luck tips में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं मेघा कौशिक और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने ज्योतिषाचार्य पंडित मुकेश शास्त्री जी। पंडित जी बहुत बहुत स्वागत है।
जय श्री कृष्णा, जय माता की। Very good morning to all.
तो दोस्तों, पंडित जी से जानते हैं जब बसंत पंचमी आज है तो ऐसे में आपको क्या उपाय करने हैं। ऐसे चमत्कारिक उपाय हम आपको बताएंगे जिससे आपको सफलता मिलेगी। साथ ही साथ बच्चे जो पढ़ने वाले हैं उनको एग्ज़ाम्स में 100% सक्सेस भी मिलने वाली है। लेकिन सबसे पहले शुरुआत आज के शुभ संयोग के साथ।
Good luck tip कार्यक्रम के सभी दर्शकों के ऊपर भगवान श्री हरि का, माँ लक्ष्मी का, माँ बगलामुखी का, माँ सरस्वती का आशीर्वाद और कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहे। आप सभी का कल्याण हो। First India News के सभी दर्शकों को बसंत पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आज आपके पसंदीदा शो good luck tips में हम बात करेंगे आज मनाई जाने वाली बसंत पंचमी के महा उत्सव पर किए जाने वाले कुछ ऐसे महाचमत्कारिक उपायों की, जिन्हें आज के दिन करने से हमारे पढ़ने वाले बच्चों को एग्जाम में मिल सकती है 100% सफलता। होगी बच्चों की कंसंट्रेशन में वृद्धि, पढ़ने लिखने में लगेगा मन, मिलेगी नौकरी व्यापार में तरक्की, प्रमोशन हमारे नौकरी पेशा दर्शकों के लिए, और हमारी महिला दर्शकों के लिए घर में भरा रहेगा धन धान्य। तो जल्दी से कागज कलम लेकर बैठ जाइए, लिखते जाइए। बहुत सारे उपाय आज मैं बसंत पंचमी के दिन आपको बताने जा रहा हूं। इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी सिर्फ और सिर्फ आपके पसंदीदा news channel First India News Rajasthan के आपके पसंदीदा शो good luck tips में ही दी जाती है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के शुभ संयोग के साथ में। दोस्तों, आज मंगलवार का दिन है, दिनांक 16 फरवरी सन 2021। माघ मास के शुक्ल पक्ष की आज पंचमी तिथि है। आज बसंत पंचमी का त्योहार मनाया जाएगा, श्री पंचमी का त्योहार मनाया जाएगा, आज सरस्वती पूजन का त्योहार मनाया जाएगा। आज ऐसे शुभ संयोग में संसारिक जीत के लिए देवी मां सरस्वती स्वरूप का पूजन करना आप सभी दर्शकों के लिए, बच्चों के लिए, महिलाओं के लिए श्रेष्ठ रहेगा। मां शारदा और कन्याओं का आज के दिन पूजन करने के पश्चात पीले रंग के वस्त्र और आभूषण कुमारी कन्याओं को, निर्धनों को, ब्राह्मणों को देने से परिवार में ज्ञान, कला, सुख शांति की वृद्धि होती है। पीले पुष्पों से शिवलिंग की आज के दिन आराधना करना भी बड़ा ही शुभ परिणाम देने वाला माना जाता है। तो आज देवी मां सरस्वती के विशेष पूजन से, उपाय से, भोलेनाथ के विशेष पूजन से, उपाय से बच्चों को मिल सकती है एग्जाम में 100% सफलता, मिल सकती है जीवन के हर क्षेत्र में तगड़ी जीत, दूर हो सकती है निर्धनता, मिल सकती है दुखों से मुक्ति।
जी और पंडित जी, क्योंकि आपने कहा कि बसंत पंचमी है, आज पूजन हमें करना चाहिए, तो विशेष पूजन विधि क्या है?
जी बिल्कुल, आइए बड़ी आसानी से, बड़ी सरलता से मैं आपको समझाता हूं बसंत पंचमी की विशेष पूजन विधि। आज प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होने के पश्चात में आज स्नान अवश्य करना है, ध्यान रखिएगा। बच्चों को भी स्पेशली आज स्नान अवश्य कराना है। सफेद पीले वस्त्र धारण करके ईशान मुख होकर मां सरस्वती का विधिवत पंचोपचार पूजन करें। मां सरस्वती का पंचोपचार विधिवत पूजन करना चाहिए। मां सरस्वती को पुष्प अर्पण करें, माला अर्पण करें, मां सरस्वती को सिंदूर अर्पण करें, श्रृंगार की वस्तुएं अर्पण करनी चाहिए। मां सरस्वती को श्वेत वस्त्र पहनाने चाहिए। माता रानी को पुष्प माला अर्पण करें। सरस्वती मां को सिंदूर अन्य श्रृंगार की वस्तुएं अर्पण करें। गौघृत का दीपदान करें, चंदन की अगरबत्ती जलाएं, पीले गुलाब का पुष्प अर्पण करें, अबीर अर्पण करें। साबुदाने की बनी खीर का आज विशेष तौर पे भोग लगाना है। गंध, अक्षत, श्वेत पुष्प माला, श्वेत वस्त्रादि उपचारों से वीणा, अक्षमाला, कमंडल तथा पुस्तक धारण की हुई सभी अलंकारों से अलंकृत भगवती माता गायत्री का, माँ सरस्वती का पूजन करें। फिर इस प्रकार हाथ जोड़कर मंत्रोच्चार करें और बोले कि हे देवी, हे माँ सरस्वती, जिस प्रकार लोक पितामह ब्रह्मा आपका कभी परित्याग नहीं करते, ठीक उसी प्रकार आप भी हमें वर दीजिए कि हमारा भी कभी अपने परिवार के लोगों से वियोग ना हो। आज के दिन माँ सरस्वती से प्रार्थना करिएगा। इस विधि से पूजन करके मौन होकर एक समय भोजन कीजिएगा। प्रत्येक मास की पंचमी को सुवासिनी स्त्रियों का भी पूजन करिए। आज से शुरू करके हर पक्ष की पंचमी, शुक्ल पक्ष की पंचमी को सुवासिनी स्त्रियों का पूजन करें। यथाशक्ति तिल, चावल, दूध, घृत पात्र प्रदान करें। वर्ष भर व्रत करें पंचमी का। व्रत की समाप्ति पर ब्राह्मण को चावल से भरा पात्र, श्वेत वस्त्र, श्वेत चंदन, घंटा, अन्न इत्यादि पदार्थों का दान करें। यदि हो तो आज अपने गुरुदेव को भी वस्त्र, धन, धान्य, माला आदि से उनका पूजन करें। और आज का जो पूजन मंत्र रहेगा, ओम ऐं ह्रीं क्लीं महासरस्वती देव्यै नमः, ओम ऐं ह्रीं क्लीं महासरस्वती देव्यै नमः, ओम ऐं ह्रीं क्लीं महासरस्वती देव्यै नमः। इस विधि से जो भी दर्शक आज के दिन बसंत पंचमी के दिन महा सरस्वती का पूजन अर्चन करता है, वो विद्वान बनता है, धनी बनता है, मधुर वाणी से युक्त हो जाता है। माँ भगवती माँ सरस्वती की कृपा से महर्षि वेदव्यास के समान ज्ञान की प्राप्ति होती है। स्त्रियां यदि इस प्रकार, महिलाएं यदि इस प्रकार माँ सरस्वती का पूजन करती हैं, उनका अपने पति से कभी वियोग नहीं होता है। जो विद्यार्थी भटकाव से परेशान है, कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, एकाग्रता की समस्या है, भूल जाते हैं, लंबे समय तक चीज़ों को याद नहीं रख पाते हैं। ऐसी दशा में आज बसंत पंचमी को माँ सरस्वती की अगर वो पूजन करते हैं तो न केवल एकाग्रता में सुधार होगा बल्कि बेहतर यादाश्त और बुद्धि की बदौलत विद्यार्थी परीक्षा में बेहतरीन सफलता को भी प्राप्त कर सकते हैं। विद्यार्थियों के अलावा बुद्धि का काम करने वाले तमाम लोग जैसे पत्रकार हुए, वकील हुए, शिक्षक हुए, इन सभी लोगों को भी आज के दिन मां सरस्वती की आराधना अवश्य करनी चाहिए।
जी, तो ये तो आपने पंडित जी बताया कि बसंत पंचमी पर पूजा विधि क्या है। अब जानना चाहते हैं कि आज खास तौर पर हम क्या विशेष उपाय कर सकते हैं।
ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जैसा मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में कहा कि आज बसंत पंचमी का महा त्योहार मनाया जा रहा है। कुछ ऐसे चमत्कारिक उपाय जो आप करते हैं तो निश्चित तौर पे बसंत पंचमी के दिन मां सरस्वती आपको आशीर्वाद अवश्य प्रदान करेगी। तो जैसे मैंने कहा, बसंत पंचमी के दिन मां सरस्वती की विधि विधान से पूजन अर्चन करें। एक भोजपत्र यदि कहीं मिल जाए आपको, किसी पूजन सामग्री पे भोजपत्र मिल जाएगा। भोजपत्र पे अनार का जो पेड़ होता है, अनार का, उसकी लकड़ी, थोड़ी सी लकड़ी तोड़ के ले आइएगा, उसको कलम जैसे छील के उसको कलम जैसे बना लीजिएगा। लाने से पहले हाथ जोड़ के प्रार्थना कीजिएगा अनार के वृक्ष से, उसके पश्चात तोड़िएगा। तो अनार के वृक्ष की बनी हुई कलम अष्टगंध का जो है उसको घोल लीजिएगा, अष्टगंध की शाही बना लीजिएगा। ओम ऐं नमः, ओम ऐं नमः, ओम ऐं नमः, भोजपत्र पे ओम ऐं नमः, ओम ऐं नमः, ओम ऐं नमः, अष्टगंध की शाही से अनार के वृक्ष की लकड़ी की कलम से भोजपत्र पे लिख दीजिएगा। फिर उस भोजपत्र को माताजी के चरणों में अर्पण करके एक चांदी के ताबीज में उसको भर दीजिएगा। पूजा के पश्चात उस ताबीज को पीले रंग के डोरे में गले के अंदर बच्चों को पहना दीजिए, स्वयं पहन लीजिए। अगर आप कोई कंपटीशन देने जा रहे हैं, निश्चित तौर पे 100% सफलता आपके कदमों को चूमेगी। अगर आप मीडिया सेक्टर से हैं तो बनेंगे नेम एंड फेम। फिल्म संगीत के क्षेत्र से हैं, अपार सफलता आपके कदमों को चूमेगी। और पढ़ने वाले बच्चे, चूंकि अब बहुत थोड़े समय में बोर्ड के एग्जाम भी आने वाले हैं, तो निश्चित तौर पे बोर्ड के एग्जाम के अंदर 100% सफलता आपको प्राप्त हो सकती है।
बसंत पंचमी पर निरोगी काया, उत्तम स्वास्थ्य, गंभीर बीमारियों से मुक्ति के लिए आज के दिन कम से कम 108 बार या तो ओम जूम सह या ओम जूम सह माम पाले पाले स जूम ओम या त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। महामृत्युंजय मंत्र का आपको जाप करना है, मिनिमम 108 अर्थात 108 बार तो करना ही है। काया निरोगी रहेगी, कोरोना फ्री रहेंगे। बसंत पंचमी पर मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए ओम श्रीम नमः, ओम श्रीम नमः या ओम क्लीम नमः, ओम क्लीम नमः, ओम क्लीम नमः यथाशक्ति उठते बैठते आज के दिन कोई माला की जरूरत नहीं है, इसका जाप करते रहिए। इतना बरसेगा धन कि संभालना भी हो जाएगा मुश्किल। आज बसंत पंचमी पर दुर्गा सप्तशती में वर्णित अर्गला स्तोत्र, कीलक स्त्रोत का पाठ अवश्य कीजिएगा। श्वेत वस्त्र का आज दान कीजिएगा। कोर्ट कचहरी के मैटर्स, पति पत्नी संबंधित विवाद, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों के समाधान आपको प्राप्त होंगे। मोर पंखी का एक मोर पंख, मोर पंखी में से एक पंख निकाल के पूजा स्थान पर आज के दिन रख दीजिएगा। तत्पश्चात मोर पंख को पढ़ने वाले बच्चों के सिरहाने के नीचे रख दीजिएगा। मोबाइल में से मन हटेगा, दुर्गुण खत्म होंगे, नशा इत्यादि से मुक्ति मिलेगी, पढ़ने के अंदर मन लगने लगेगा। आज बसंत पंचमी के दिन दो बांसुरी अपने घर के मुख्य द्वार पर वी शेप में लगा दीजिएगा। बजाने वाला मुंह नीचे रखिएगा, वी शेप में चिपका दीजिएगा। आपके घर में, आपके व्यापार में मां लक्ष्मी, मां सरस्वती, भगवान कुबेर, भगवान गणेश का आशीर्वाद पूरे वर्ष बना रहेगा। विशेष उपाय, आज बसंत पंचमी के दिन कन्याओं के अनाथ आश्रम में चले जाइएगा। वहां जाकर पढ़ने लिखने की सामग्री का दान कीजिएगा। पीले वस्त्रों का कन्याओं को दान कीजिएगा। आज के दिन कन्याओं को किया गया दान आपके आने वाले समय के सारे संकटों को दूर कर सकता है। आज दान करने से मत हिचकिएगा, विशेष तौर पे छोटी कन्याओं को। और आज बसंत पंचमी के दिन किसी गरीब परिवार की कन्या के विवाह का संकल्प अवश्य कीजिएगा। यदि आज के दिन आप किसी गरीब परिवार की कन्या के विवाह का संकल्प करते हैं, कन्यादान का संकल्प करते हैं, आपकी बेटी हमेशा ससुराल में खुश रहेगी।
आज बसंत पंचमी पर माँ के मंदिर में कमल का पुष्प अर्पण कीजिएगा, पीली चूड़ियाँ अर्पण कीजिएगा, आपके विवाह में आ रही सभी बाधाओं से मुक्ति मिलेगी। आज सफाई कर्मचारी को पीले रंग की बेडशीट गिफ्ट कीजिएगा, नौकरी व्यापार में लाभ होगा।
तो बहुत सारी जानकारी पंडित जी ने दी, उपाय आप सभी को बताया। बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी जानकारी के लिए।
आप सभी दर्शकों का आज का दिन मंगलमय हो, शुभ हो। जय श्री कृष्णा, जय माता की, जय श्री।
यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप कहीं मत जाइएगा, जल्द लौटते हैं।